Welcome to English Baba channel. Class 8 Hindi का चैप्टर नंबर 5 है kya nirash hua jaye. आज हम करेंगे इसके question answer, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहे। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, लेखक ने स्वीकार किया है कि लोगों ने उन्हें भी धोखा दिया है, फिर भी वह निराश नहीं है। आपके विचार से इस बात का क्या कारण हो सकता है? तो लेखक ये बता रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि उसने जीवन में धोखे नहीं खाए, उसे भी बेकार लोग मिले हैं, लेकिन फिर भी वो निराश नहीं है, डिसअपॉइंटेड नहीं है, वो खुश है। क्यों? क्योंकि लेखक सबसे पहले तो आप लिख सकते हो एक आशावादी यानी कि पॉजिटिव माइंडसेट का व्यक्ति है। दूसरा, अगर लेखक को कुछ खराब लोग मिले तो अच्छे लोग भी मिले हैं। जैसे उसको एक ऐसा कंडक्टर मिला था जिसने लोगों की हेल्प करी, उसके बच्चों को पानी वानी पिलाया, दूध दिया। वो एक बार रेलवे टिकट ले रहा था, उसने 100 रुपए का नोट दिया। कितने रुपए का? 100 रुपए का नोट दिया और वापस पैसे लेना भूल गया। तो वो जो टिकट ऑफिसर बैठता है वो बेचारा दौड़ा दौड़ा आया और उसको 90 रुपए वापस करके गया, यानी 100 रुपए का था तो 10 रुपए का उसका टिकट होगा। <coughs> तो इसी बात को हम अपने वर्ड्स में कैसे लिखेंगे? कई बार लेखक ने धोखा भी खाया है, फिर भी वह निराश नहीं है। इसके निम्नलिखित कारण है। क्या क्या कारण है? नंबर 1, लेखक आशावादी व्यक्ति। आशावादी मतलब जो पॉजिटिव लोग रहते हैं। नंबर 2, कई बार लोग लेखक को अच्छे व्यक्ति भी मिले हैं। अच्छे व्यक्ति कौन से? जैसे टिकट बाबू का लेखक को बचे हुए पैसे वापस दे देना। लेखक ने टिकट बाबू का 100 का नोट दिया था और बचे हुए पैसे लेना भूल गए थे, लेकिन जो टिकट बाबू हैं वो उसको ढूंढते हुए आए और उनको 90 रुपए वापस कर दिए। बस कंडक्टर का मुसीबत के समय मदद करना आदि। तो अगर आप इस तरह से पॉइंट में आंसर लिखोगे आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। दोषों का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप ले सकता है? चिल्ड्रन, मान के चलो क्लास में कोई चीटिंग कर रहा था एग्जाम में, आपने उस बच्चे की शिकायत कर दी टीचर से, टीचर ने उस बच्चे को डांट लगा दी। अब वो जो बच्चा होगा अब वो क्या मौका देखेगा कि इसने भाई मेरी ना चुगली कर दी, इसने मेरी कंप्लेंट कर दी, अब तुझे बताऊंगा। हो सकता है वो एग्जाम टाइम में तुम्हारी कॉपी चुरा ले, तुम्हारी पेंसिल चुरा ले, पेन चुरा ले। तो कई बार पर्दाफाश करने से क्या होता है कि सामने वाला हमारा दुश्मन बन जाता है और हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है। तो इसी बात को हम अपने वर्ड्स में कैसे लिखेंगे? जब हम किसी व्यक्ति के दोषों का पर्दाफाश, पर्दाफाश मतलब उसको सबके सामने ले आया है, जैसे यहाँ पे टीचर से हमने शिकायत कर दी, तो कई बार वह व्यक्ति क्रोधित होकर बदला निकालने के प्रयास में, मतलब वो गुस्सा हो जाएगा कि तूने भाई मेरी शिकायत क्यों कर दी, ये कर दी, तो वो हमसे बदला लेने की कोशिश करेगा और उसमें हमको हानि, हानि का मतलब होता है नुकसान, हमें वो पहुंचा सकता है। ठीक है।
आजकल के बहुत से समाचार पत्र मतलब न्यूज़पेपर या समाचार चैनल, जो न्यूज़ चैनल है, दोषों का पर्दाफाश कर रहे हैं। इस प्रकार के समाचार और कार्यक्रमों की सार्थकता पर तर्क सहित विचार कीजिए। चिल्ड्रन, आपने देखा होगा आज तक पे कई बार स्टिंग ऑपरेशन होते हैं, है ना, जो कि पूरी तरह से हिडन वे में होते हैं। हमारे यहाँ इंडिया में बहुत सारे चैनल, सावधान इंडिया, है ना, और इस तरह के वो आ रहे हैं। इससे क्या होता है कि हम लोग अवेयर होते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा अवेयर रहना है, क्राइम कभी भी हो सकता है और हम पहले ही सचेत हो जाते हैं। तो आंसर कैसे लिखोगे? पहले देखो, ये जो मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, बहुत से समाचार पत्र या समाचार चैनल दोषों का पर्दाफाश कर रहे हैं। पूरा का पूरा, पूरा का पूरा मैंने कहां से लिया? ठीक है, यहां से उठाया, बहुत से से लेके और कर रहे हैं तक, पूरा क्वेश्चन से ही कर लिया। इसके कारण समाज में जागरूकता आती है। जागरूकता मतलब लोग अवेयर बनते हैं कि हाँ भाई हमको किसी को घर में नहीं बुलाना, अगर घर में कोई है तो कभी-कभी लूट लेते हैं। साथ ही सम, समाज समय रहते ही सचेत और सावधान हो जाता है, है ना। घर में अगर लेडीज, कोई लेडी अकेली हो तो उसको किसी को पानी के लिए नहीं पूछना। कई बार ऐसा होता है कि किसी ने पानी मांगा, वो पानी देने गई, अकेली थी और लोगों ने भाई साहब चोरी कर ली, उसके घर में डकैती डाल ली, मर्डर कर दिया। तो ये बताना चाहता है ये क्वेश्चन का आंसर कि इस तरह के प्रोग्राम देखकर इस तरह की हम अवेयर हो जाते हैं और हम पहले ही सचेत रहते हैं। निम्नलिखित के संभावित परिणाम क्या-क्या हो सकते हैं। अब देखो, अब क्वेश्चन बहुत बड़ा है, आंसर बहुत छोटा है। क्वेश्चन है ये, सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी हुई है, तो इससे क्या होगा? आंसर, सीधे आंसर देखेंगे। सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी हुई है, इससे क्या होगा? इससे तानाशाही बढ़ेगी। बस वन वर्ड का आंसर है, ठीक है, डिक्टेटरशिप बढ़ेगी। झूठ और फरेब का रोजगार करने वाले फल फूल रहे हैं, ये क्वेश्चन में दिया गया है। इससे क्या होगा? भ्रष्टाचार बढ़ेगा। आप देखते हो बड़े-बड़े ऑफिसर्स भी ब्राइब यानी रिश्वत ले रहे हैं, कई बार पकड़े भी जाते हैं, फिर उन पे केस चलता है। हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है, गुणी कम। अब हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों के नेगेटिव पॉइंट्स देख रहे हैं, हमने लोगों के पॉजिटिव पॉइंट्स देखना ही बंद कर दिया। इससे हमारे अंदर क्या बढ़ रहा है? अविश्वास बढ़ रहा है, हम किसी पे भी ट्रस्ट नहीं कर पाते। लेखक ने लेख का शीर्षक, अगर इस चैप्टर का टाइटल देखो तो क्या है, kya nirash hua jaye, क्यों रखा होगा? क्या आप इससे बेहतर शीर्षक सुझा सकते हैं, क्या आप कोई दूसरा टाइटल दे सकते हो? लेखक ने देखा कि लोग आज की टाइम में उदास हैं, सब लोग परेशानियों में हैं। तो लेखक क्योंकि एक पॉजिटिव माइंडसेट का व्यक्ति है, उसने एक ऐसा लेख लिखा kya nirash hua jaye कि जब लोग उसको पढ़ें तो निराश व्यक्ति भी क्या हो जाए, पॉजिटिव हो जाए। ठीक है, पहले हमने इमेज से समझा, अब इसी बात को अपने वर्ड्स में लिख देंगे।
पहले देखो जो मैंने अंडरलाइन किया हुआ है क्वेश्चन में से ही उतारा। लेखक ने लेखक, लेख का शीर्षक kya nirash hua jaye इसलिए रखा होगा, पूरा क्वेश्चन से, ताकि लोग इस लेख को पढ़ने के बाद अपनी निराशा त्याग कर आशावादी बने, कि लोग निराश ना रहें, डिसअपॉइंटेड ना रहें और कैसे हो जाएं, खुश हो जाएं, हैप्पी हो जाएं। इसका अन्य शीर्षक हम क्या दे सकते हैं? हम निराशा से आशा, क्या दे सकते हैं? निराशा, यहाँ पे इस तरह से इन्वर्टेड कॉमा लगे, निराशा से आशा भी हम एक इसका नया टाइटल दे सकते हैं। चिल्ड्रन, अभी तक आपने इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज एक लाइक कर देना। जब आप इस तरह के वीडियो को लाइक करते हो तो यूट्यूब के एल्गोरिदम को ये पता चलता है कि इस तरह का कंटेंट आपको देखना पसंद है, तो आपको इस चैनल की वीडियो वो आपको और दिखाएगा। तो इसमें तीन तक काउंट करूंगा, प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। Thank you guys. Next question, यदि kya nirash hua jaye के बाद विराम चिन्ह लगाना हो, अब उसने चिन्ह दे दिया आपको इतने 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 कई सारे, तो आप दिए गए चिन्हों में से कौन सा चिन्ह लगाएंगे? तो देखो क्या लग रहा है, क्या क्या है क्वेश्चन वर्ड, और क्वेश्चन वर्ड के साथ हम कौन सा क्वेश्चन मार्क लगाते हैं, ठीक है। अपने चुनाव का कारण भी कीजिए, क्योंकि लाइफ में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम है, कुछ ये किसी को एग्जाम की प्रॉब्लम है, किसी को पैसे की प्रॉब्लम है, किसी को घर में कलेश है। तो पोएट ये चाहते हैं लेखक कि भाई लोग निराश ना रह के खुश रहें, पॉजिटिव माइंडसेट को फॉलो करें। तो आंसर कैसे रखेंगे? kya nirash hua jaye के बाद मैं प्रश्न चिन्ह, प्रश्न चिन्ह मतलब ये वाला क्वेश्चन मार्क लगाना उचित समझता हूं, क्योंकि जीवन जीने के लिए सकारात्मक दृष्टि जरूरी है। पॉजिटिव थिंकिंग जब तक नहीं होगी तब तक हम खुश लाइफ में नहीं रह सकते। आदर्शों की बात करना तो बहुत आसान है, पर उन पर चलना बहुत कठिन है। आपने देखा होगा चिल्ड्रन, बहुत बड़े-बड़े नेता भाषण तो देते हैं लेकिन उसको फॉलो नहीं कर पाते। तो पहले आंसर कैसे लिखेंगे? आदर्शों की बातें करना तो बहुत आसान है पर उन पर चलना बहुत कठिन है। पूरा क्वेश्चन में से ही जो मैंने अंडरलाइन किया है, ये जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूं ये आपको नोट्स बनाते हुए अंडरलाइन नहीं करनी, ये बस आपको समझाने के लिए कर रहा हूं कि क्वेश्चन में से ही बहुत सारी चीज हम कॉपी कर सकते हैं। मैं इस कथन से सहमत हूं भाई, मैं पूरी तरह से अग्री हूं। क्यों? क्योंकि व्यक्ति जब आदर्शों की राह पर चलता है तब उसे कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, होता है ना भाई। इसीलिए तो कहते हैं कहनी और कथनी में बहुत अंतर होता है, कहना बहुत आसान है और करना बहुत कठिन है। अब हम चल करेंगे चिल्ड्रन आगे वाले क्वेश्चन जो हैं आपके भाषा की बात में।
अब देखो ये वाला क्वेश्चन थोड़ा बड़ा सा है, लेकिन क्वेश्चन बड़ा है, आंसर बहुत छोटा है। ये कह रहा है दो शब्दों के मिलने से समास बनता है, ठीक है। अब ये कह रहा है जैसे चरम और परम, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, चरम परम। भीरू और बेबस, इसको हम क्या कह सकते हैं, भीरू बेबस। अब ये कह रहा है ऐसे ही द्वंद्व समास के बारह उदाहरण लिखने, तो ये लो यार कितना आसान है, ये हमने लिख दिया। सुख और दुख को हमने लिख दिया सुख दुख, भूख और प्यास को लिख दिया भूख प्यास, हंसना और रोना को लिख दिया हंसना रोना, आते और जाते को लिख दिया आते जाते, ठीक है। इस तरह से ये आप ट्वेल्व लिख सकते हो। चिल्ड्रन अगर आपको क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक किसी भी चैप्टर के एमसीक्यू क्वेश्चन चाहिए, आपको पता होगा cbse ने और स्टेट बोर्ड्स ने ये क्लियर कर दिया है कि अब हर सब्जेक्ट के क्वेश्चंस पेपर में 25% से लेके 35% एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो आप हमारे MCQ CHANNEL को आज ही सब्सक्राइब कर लो। आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से MCQ CHANNEL को भी, अ, जो है सिल्वर प्ले बटन मिल गया है, ठीक है। MCQ CHANNEL का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। इस तरह का लोगो है और जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ एक लाख सत्ताईस या अट्ठाईस हजार हमारे सब्सक्राइबर ऑलरेडी हो गए हैं। इसके अलावा अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे बात करना चाहते हैं मुझसे तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए English Baba dot E B. Instagram और MCQ CHANNEL दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। पाठ से तीन प्रकार की संज्ञाओं के उदाहरण। संज्ञा मतलब नाउन, तो जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण बस, यात्री, हिंदू, मुस्लिम। भाववाचक संज्ञा का उदाहरण ईमानदारी, चोरी। और व्यक्तिवाचक प्रॉपर नाउन जिसको बोलते हैं, जैसे भारतवर्ष हो गया, गांधी हो गया, इस तरह से आप कर लेंगे। चिल्ड्रन इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। लेखक ने टिकट बाबू को कितने का नोट दिया था? याद करो जब उसने नब्बे रुपए लौटाए थे, पचास का नोट दिया था, दस का नोट दिया था या सौ का नोट दिया था? आप चाहो तो अपने आंसर में कमेंट में ए बी या सी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो I hope मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.